जबर्दस्त मतलब जबर्दस्त आप इतनी सर्वेसे सिर्फ नेट बैंकिंग से ले सकते हो क्या आपको बैंक जाने की जुरुरत ही नहीं है प्राइवेट बैंक अगर बिजनस भी कर रहा है अगर बिजनस प्रोडक्ट बेचता भी है तो वो अपने सर्वेस के दम पर ही बेचता है वारी कैश जमा करवाया था लाइफ में उस टाइम ही लंच टाइम हो गया था तो मैंने सच माल लिया इस बात को यह लंच टाइम तो भाया फिक्स है यह नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम करन्ट अकाउंट से जूड़ी एक एक बात को जानेंगे यहां पर हमने बुलाया है ऐसे स्पेशल गेस्ट नैंसी जी को जिनको बैंकिंग के अंदर पांच से छे साल का एक्स्पीरियंस हो चुका है औ को सारे के सारे बताने हैं तक हमारी ओड़ियंस को क्लियर हो जागी आखिरकर करन्ट अकाउंट हो तक है कैसे काम करते सारी की तर सबसे पहलों तो मुझे अपने अकलिए रॉडियोशन के बाद डेली में टाइम दिया आपना अच्छान को टी चाहरे की वहांपे SBA PO की जो यह competitive exam होते है, government exam होते है, उनकी त्यारी की थी, तो unfortunately वहाँ तो नहीं वह पाया था, तो उसके बाद मैंने बैंकलोर में PGDB, क्योंकि बैंक की पढ़ाई करते हैं, बैंक के subjects में ही interest आने लगा, तो यही था कि बैंक में ही जाना है, finance related ही जाना है, कहीं पर भी जाना है तो, तो वहाँ से मेरी जो entry होई, as a PO, as a RM, relationship manager in trade department, trade, import export department, right, तो उस department मेरी entry होई, तो वहाँ से ही मेरे career की शुरवात ही, तो trade में कितने साल हो चुके हैं, मतलब, पर पांच साल होता है, मतलब, starting से trade के अंदर हो, तो मतलब, फिर तो current account आप बिल्कुल अच्छे से समझा दोगे, कि सारी audience को एक तुम clear हो जाए, तो फिर बताइए, current account के बारे में, थोड़ा बताइए, क्या होता है, current account, देखो, हम कह सकते हैं, एक savings account होता है, एक current account होता है, savings account ओता है, वह basically, आप जो savings करते हुआ, आपके savings purpose के लिए जो होता है, वो savings account होता है, लेकिन जो current account होता है, आपने business कर ने है, कोई भी, तो जितनी भी गुवर्मेंट ने एक current account का facility मतलब एक इंटर्ड्यूस किया कि आपको जितनी भी business की transaction करनी है वो आपको current account में ही करनी है ठीक है आप अगर मालों कोई भी business related लेन देन कर रहे हैं तो वो सब current account में ही होगा मतलब जो लोग business करते हैं तो वो एक current account खुलवाएं तो जैसे देखो मतलब इंडिया में तो मैं आपको बताता हूं कि मतलब कोई भी जैसे आप लगा लोगी रेडी वाला भी business कर रहे है एक बड़ा दुकांदार में business कर रहे है विट मैंने बहुत कम देखा लोगों के पास क current account वो सारे अपना savings में करते तो आज तक हमें ही समझने आती कि यह गुवर्मेंट ने इसी चीज को track करने के लिए कि कितने business हैं हमारे इंडिया में कितने business चल रहे हैं उन सब के लिए ही बोला सब मतलब लोगों के लिए तो यही है कि आपको current account ही open कर वाना है लेकिन अभी इंडिया के जो लोग है वो बहुत सारे जो चोटे मोटे business है वो saving account में ही रन कर रहे हैं जिनकी churning कम है उनको लगता है कि नहीं होगा government को क्या जैसे मैं पने कुछ की personal बात करूं मायनों कि मुझे business करना है ठीक है मेरे को यह तो पता कि current account नाम की चीज होती है बेट मैं कौन GST के चक्रों में पढ़ेगा इन सब से आपको लगता होगा ना कि CA के चक्र में पढ़ना पढ़ेगा है ना balance sheet के चक्र में पढ़ना पढ़ेगा लेकिन अगर आप देखो तो current account के बहुत सारे benefits add हो जाते हैं अगर आप current account में ही अपना business run करते हो अच्छा देखो आपक यह वर्किंग कैपिटल गाप यानि की लोन के ओपर ही काम करते हैं ठीक है क्योंकि कहीं ना कहीं एक उधारी का गया पाजाता है ना working capital gap का मतलब उधारी का गया पाजाता है उस gap को खतम करने के लिए बिजनसman जो है वह बैंक से लोन लेता है ठीक है चलो बैंक से नहीं ले मतलब यह है कि आप bank से सबसे basic जो difference है वो यह है कि rate of interest बहुत कम है banks के, बहुत कम है, ठीक है, तो bank से loan लेने के लिए आपको एक current account होना जुरूरी है, current account होना क्यों जुरूरी है, क्योंकि आप अगर एक current account उपन तो basically मोटी मोटी बात अगर हम यह समझे कि अगर current account होगा तो हम business purpose के लिए loan ले सकते हैं, ले सकते हैं, कैसे क्योंकि current account से हमारी balance sheet बने क्योंकि वो maintain रहेगी तो bank सारी चीज़े देखेगा, अच्छा, एक मेरे को, sorry आपको interrupt किया, अगर माल लीजे मेरे पास savings account है, जैसे इंडिया में बहुत लोग कर रहे हैं कि business run कर रहे हैं, तो अगर मै bank के पास जाता हूं, लोन लेने के लिए, तो क्या मुझे savings account है, business loan मिलेगा, तो मतलब सबसे बेड़ी बात ही होगी, आपको पहले current account होना चाहिए, तब जाके आप business loan के लिए बिजनस loan के लिए बिजनस loan के लिए भी न, मतलब आप अगर आपको OD चाहिए, overdraft चाहिए, CC चा सकता है, आपको एक limit मिल सकती है, मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने कल एक current account खुल वाया और मैं पोच गया वहां पे, मैंने को मतलब तीन साल का अपना record maintain करके रखना मेड़ेगा, तो सबसे पहले में इस conception तो यह दूर करें कि यह बिल्कुल easy है न, खुलवाना, savings account की तरह लिए, कुछ देखो, saving accounts में आपको अपने KYC के लिए छोटा मोटा documents लगते हैं, अधार कार, पैन कार, आपकी, अगर आप online खोलते हैं, तो video call, video KYC, that's it, current account में कुछ addition हो जाता है, जैसे आप firm भी register करवाओगे, तो आप GST number लोगे, बिल्कुल, right, GST number आपको बैंक को देना पड़ जैसे अगर मैं बात करू, current account B, current account को छोड़ो आप, जो firm होती है, एक firm, business firm होती है, वो तीन तरह से divided होती है, basic, basic बात करते हैं, तीन तरह से divided होती है, one is proprietorship, another one is partnership, and private limited, public limited, okay, अब हर जो documents है, जो eligibility of documents है, वो depend करता है कि आपकी कौन सी firm है, proprietorship है, partnership है, जैसे अभी हम इनकी बात कर रहे है, proprietorship, private limited, तो, यह basically क्या चीज होती है, मतलब कि, जैसे कोई बंदा मानो, for example, layman language में चलते हैं, कि मानलो, मेरे को business start करना है, ठीक है, तो मेरे को सबसे पहले firm में register करना पड़ेगा, कि कोई भी business start कर रहे हैं, तो, हाँ, जब एक solo owner हूँ, अपने firm का, ownership दिखाने के लिए GST वोगरा चलता है, और balance sheet maintain करने के लिए current account चलता है, current account, exactly, GST भी तो, अगर आपके पास GST होगा, तभी आप current account open कर वापा होगा, विदावट GST हम नहीं करते हैं, नहीं होता है, exceptional cases होते है, F&B form लग जाता है, लेकिन GST, आज total level का business है, जिसकी कम transaction है, वो avoid करता है GST के लिए, क्योंकि GST returns fill करने ही पड़ती है, ठीक है, every month आपको GST return fill करने ही पड़ेगी, exactly, तो उसको avoid करने के लिए, कुछ लोग F&B form ले ले लेते हैं, वो government से मिल जाता है, वो आपके bank को ले, आप जाओगे, तो वो खुद उनको ब business open करने है, तो मतलब अगर चलने है, तो सबसे पहले हैं, तो सबसे पहले हैं, जिस्ट लेना पड़ेगा, उसके अंदर भी अलग अलग वो आते हैं, कि आपको मतलब private limited के लिए apply करने है, आप अपनी firm को कैसे register करवाना चाहरे है, आप अपनी firm को partnership as a partnership register करवाना चाहरे है, as a proprietorship register करवाना चाहरे है, as a private limited और a public limited, तो यह सब मतलब CA ही वो करवा देता है, कि एक CA के पास जाओ, उसे बताओ कि मुझे यह करवाना है, तो वो बता देगा कि क्या है, तो अगर हम basically current account के बात करें, तो मतलब current account को open करवाने के लिए क्या क्या चाहरे है, सबसे पहले दुम क्या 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 चाहरे है, कि आपकी firm कौन सी है, और इन में क्या difference है, मैं कौन सी firm में अपना register कर रहू है, तो basically तीन तरह की firms होती है, proprietorship, another is partnership, another is private limited और public limited, ठीक है, जो proprietorship firm है, जो proprietorship firm है, उसके जो owner हो, आप खुद हो, आप अकेले उसके owner हो, तो तो अपके उसके owner हो, त okay, the single one is the owner of the firm, okay, भो क्या होगई, proprietorship होगई, अनदर वन is partnership, partnership में like, we two are running a business, right, तो हम partners होगई, partners होगई, partners होगई, partners दो भी हो सकते हां, और सो भी हो सकते हैं, minimum number should be two and a maximum can be the company's act 1934, company's act के according, जो पार्टनर्स है जो माकस्मम नमबर पार्टनर्स है आईक दंढ temple हैता के थिक बॉठट है आंड मीनिमम शूट बी टौर आप अपने आपको गूसरी यह फिसा नहीं हो लिए ने इंड। प्राइवrire видео प्रमTh के बेसिक डिफरंश हुता है प्राइमिट्पिट में जो होता है बोरड डीरेक्टर्स होते हैं प्राइवित माध में मीनिमूम में मिनिमूम था थीचिम माक्सिमंति प्राइवेट में इसकानल स्थ फॉन lanzar पॉएक। फॉब deaf पूरा बिजनस का वह बता दिया तो अगर हम डॉक्यमेंडेशन के लिए क्या क्या चाहिए होती हैं वह यह बताती है अगर हम प्रोप्राइटरशिप की बात करते हैं बेसिकली प्रोप्राइटरशिप की अगर हम बात कर रहे हैं तो प्रोप्राइटरशिप आप अकेल हैं त कि bank के कुछ documents होते हैं जो letterhead पर प्रिंट होंगे आपके यानि कि आपका आपकी company का नाम focus बात है लगाई है तो आपके पास एक letterhead होना चाहिए focus पात का A4 size का जो होता है आपके company के नाम की stamp होने चाहिए ठीक है मैंने आपको बता दिया आपकी जो letterhead हो आपका जो वो है क्या करते हैं स्टैंप वो और अनादर वन दर लास्ट वन आपसे bank चेक मांगेगा चेक मांगेगा तो आप अपने saving account का check दे सकते हैं अच्छा कि मिल्दा वो एक तरह से verification के लिए होता है कि saving account का check account opening check होता है ठीक है ठीक है तो यह basically proprietorship के बहुत simple documents होगे बहुत simple documents होगे that GST is required अगर आप savings account कोलते है वहां GST चाहिए यहां GST चाहिए ठीक है उसके इलावा अगर हम partnership की बात करे partnership में pancard बनता है firm का pancard मतलब अलग से company अब का pancard बनेगा ठीक है अब का pancard है ऐसी आपके company का pancard बनेगा वह partnership firm के partnership firm के लिए GST ठीक है जीस्ट होगा ठीक है तो अब डॉकुमेंट्स की बात करते हैं अधार card पैनकार दोनों partners की बात हो रहे हैं दोनों partners के अधार का जैसे हम दोनों business run कर रहे हैं तो आपका भी अधार काड पैनकार लगेगा मेरा भी अधार काड पैनकार लगेगा और एक जो business का pancard बनेगा बनवाना पड़ेगा कि वह चीज लगेगी जितने भी partner से उन सब का KYC लगेगा अधार पैनकार और अपना फर्म का जीस्ट लगेगा और फर्म का पैनकार लगेगा ठीक है वह सेम लेटर हर लगेगा स्टैंप लगेगी और चेक लगेगा चेक दोनों partners में से कोई भी दे सकता है कोई ऐसा नहीं है ठीक है बस यह basic documents है ठीक है अब आते हैं प्राइवेट लिम्ट पैनकार लगेगे सब ही डायरेक्टर की के वाइसी होगी जीस्ट लगेगा फर्म का फर्म का पैनकार इसमें भी बनके आता है उसके इलावा जो तीन तरह के documents होते हैं certificate of incorporation वह लगता है ठीक है उसके बाद board of resolution लगता है आटिकल of association लगता है यह जब आप अपने form रेजिस्टर करवाते हो न तो आपका सब कुछ यह basic documents बेसिक documents जो मेरे को मतलब अपने documents तो बता दे कि यह यह लगते बेट मेरा एक सबाल यहां पर यह आता है कि जैसे मान लीजे कुछ रेडिवल है करता हो वह बिजनस रहा है तो अब उसको भी इस सारे process से गुजरना पड़ेगा मतलब उसको एक current account open करवाना है तो वह सबसे पहले जाकर अपनी जीस्ट अपलाई करेगा कि मतलब जीस्ट में अब वह प्रोप्राइटर है तो बनेगा फिर उसके बाद यह अगर प्रोप्राइटर मतलब यह basic basic अगर आप GST अपलाई नहीं करते हैं कि आपको लगता है कि मैं फिल कर पाऊंगा तो आप अच्छा तो मतलब वह कर सकते हैं चीक है तो मतलब मैं समझ गया कि कुछ बैंग सब्सक्राइब और कोई लेवल पर एक अलग प्रोड़क्ट यह कोई गृवर्मेंट ने नहीं लौंच कि आप जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं खुलवा सकते तो बैंक के ऊपर है यह कि कुछ बैंक्स जीरो बैलेंस ऑफर कर रहे हैं गरए और कॉर्ण अकॉंट कुछ नहीं करते हैं basically government ने I think यह compulsion जरूर है कि एक businessman को छूट होने चाहिए balance maintenance की जैसे कि अगर मैं ICC bank की बात करूं तो ICC bank में भी एक account ऐसा open होता है जिसमें कि अगर आपकी firm new है new registration of the firm है GST अभी जस्ट आपने बनाई है आपकी नई firm है तो आपको एक साल तक balance maintain करने के तो basically आपने से starting में clear कर देगी तरह तरह की एक तरह से product bank का है कि current account bank का product है और हर bank offer कर रहा है तो अब मेरे को एक चीज़ जानने कि हर bank offer कर तो बंदा मतलब कैसे जाने कि कौन सा product लेना ची मतलब जैसे माले जब एक्जांपल ICC bank offer कर रहा है SBA offer कर रहा है AU offer कर रहा है अब अलग-अलग कर रहे है कि कोई zero balance भी कर रहे है कोई minimum balance भी कर रहा है अब वो services देखने पेड़ेंगे कि सबसे पहले exactly exactly सारी बात ही services क्या जाती है अब आप saving account open करवाने चाहते हो आपको पता है ना कि आपके पास 50,000 रुपया तो आपके savings account में रहता ही रहता है तो आप बड़ा account खुलवा सकते हैं जिसमें आप maintenance जादर रख सकते हैं ठीक है जब आपको पता ही है कि आप zero balance आपका कभी-कभी balance zero चला जाता है तो आप zero balance account ही prefer करते है savings account में same with the current account बहुत सारे business में कहते हूं कि बहुत maximum number of businesses ऐसे हैं जो अपना दिन का business run करते हैं without any मतलब उनका account में जैसे पैसा है तो वैसे ही चला जाता है वह थोड़े मतलब मैं अगर बात करूं तो वह थोड़े privilege customers हो जाते हैं ठीक है उनकी payments dollar में आती है या जाती है तो वह देखो current sorry current account में भी basically अगर आप trade account prefer करते हैं तो trade account में अलग अलगते रहे कि वह हैं जैसे कि अगर आप exporter है अगर आप exporter है तो आपको BRC के लिए charges देने पड़ेंगे bank को ठीक है तो आप ऐसा current account adopt करोगे जहां पर अगर आप balance maintain कर सकते हैं जहां आपको BRC के कम से कम charges देने पड़ें क्योंकि एक BRC के आपको 500 रुपे देने पड़ रहे हैं तो आप चाहोगे ना कि मेरे को ऐसा current account मिल जाए जहां मेरे को BRC के 100 रुपे देने पड़े हैं मेरा खर्चा कम से कम हो ठीक है क्योंकि एक ट्रेड अकाउंट जो है वह maintain हो जाता है balance क्योंकि उनका तो जो एक payment आई और उन्हां एक दिन भी रोक ली डॉलर्स में payment आई एक दिन भी रोक ली तो वह भी balance maintain कर जाता है मैं समझ गया कि उनकी payment इतनी बड़ी बड़ी होती है कि तो बंदा वो करता है तो मतलब simple से बात यह है कि जब भी current account खुलवाओ तो variety मिल जागी आपको current account की different different bank मिल जाएंगे तो आपको सबसे पहले यह देखने कि आपको क्या क्या services मिल रहे हैं कि उसके बिल्कुल देखो अब services की भी अगर मैं बात करूं एक current account खुलवाता है businessmen तो वह basic अगर मैं वेंडर्स की बात करती हूं बेसिक दुकानदारों की बात करती हूं तो दुकानद तर एक दुकान दर जादा तर cash में deal करता है बहुत कम देखो मैं मान रही हूं कि UPI का trend आ गया बहुत जगह UPI use हो रही है ठीक है मैं खुद पैसा cash नहीं रखती है अपनी pocket में खुद मैं UPI transaction जादा करती हूं लेकिन अभी भी बहुत सारे vendors ऐसे जो cash जिनके पास collective cash आता है जैसे petrol pump पलों की बात कर लो उनके पास भी cash बहुत आता है वह उनके पास बहुत cash आता है ठीक है तो आप ऐसा account देखिए कि जहां cash deposit limit मालीजी अगर आपकी cash transaction बहुत जादा है तो आप ऐसा account prefer करेंगी जहां आपको पता है कि इस account को खुलवाने से मेरी जो cash deposit limit है वो अच्छे खासी मिल रही है ठीक है अगर मैं इस limit से ज्यादा परसीड करूंगा तब ही charges लगेंगे ठीक है तो यह सब चीजे ध्यान रखे और भी कुछ key points बताई जैसे आपने cash deposit limit बताई तो ऐसे करके और भी key points बेसिक तो आपको service है देखिए बिल्कुल मैं स SBA ही गया क्योंकि आपका SBA में account है वो line में लगा और वो दुपहर तक line में लगा रहा और आगे से आवाज आती है sir lunch हो गया बात में करेंगे ठीक है तो क्या लगता है क्या बीतिये कि भया एक exactly आपने किसी को भेजा उसका भी time waste ठीक है ऊपर से line में लगना अलग से और अ current account या आप private bank services ऐसे दे रहे हैं ना क्योंकि उनको तो services से ही customer खुश रखना है अगर आप किसी private bank अगर business भी कर रहा है अगर business product बेचता भी है तो वो अपनी service के दम पर ही बेचता है ठीक है private bank में क्या है वहां तो ऐसा होता है कि अपने RM का call कि मैं cash लेकर आ रहा हूं देखन मेरा number लग जाए जल्दी से जल्दी से हो जाए काम थोड़ा सा देखना एक बार मेरेको थोड़ा time कम है तो हो जाता है वहां कोई ऐसा निया कि lunch के लिए उठके चला गया अब मैं यहां पर cash deposit नहीं हो रहा cash department बंद है ऐसा नहीं है private banks में एक employee उठके जाता है तो दूसरा cash department में आ जाता है अपने seat पे आगे बैठ जाता है ठीक है तो और भी बहुत सारी services है यार आप देखो देखो आप समझो चेक के लिए बहुत सारी services न EFT, RTGS कितनी सारी transactions ऐसी होते है ट्रेड के transactions हो ऐसी है जो रात रात भर तक चलती है अब मैं बात करूँ ट्रेड की transactions की बात क कर लेती हूं क्योंकि मैं देखो मैं ऐसी सी बात कर रहे हूं तो मैं उसके key points उठाती हूं की points में आपको मैं बता हूं तो उसकी जो net banking किसी का promotion नहीं कर रहे हूं ठीक है आपको पता है यह जो सचाहिए बिल्कुल कुल खेगे और इसके सामने तो मैं उसके net banking उठाती हूं उसकी net banking में ऐसी ऐसी trade services है ट्रेड की भी बात करूं ना ऐसी ऐसी कि आप एक आपने एक deal id डालनी है बस और आपकी payment settle हो जाएगी आपके account में पैसा आ जाएगा घर बैठे बैठे तो आज के जमाने में ना लोग देखते है कि digitally कौन सा interface सबसे अच्छा है तो ऐसी ऐसी बैं जबर्दस्त मतलब जबर्दस्त आप इतनी services सिर्फ net banking से ले सकते हो कि आप बैंक जाने की जुरत ही नहीं है वह बैंक पैसा खर्च कर रहे हैं कि आपकी जो आप किसी बंदे को भेज रहे हो उसका टाइम वेस्ट हो रहा है वैसे गोर्मेंट में धीर सारे डिजिटल हो रह आइगरी पूल के जी लेकिन अभी भी अगर मेरा सेविंग्स अकाउंट है एक बार ही cash जमा करवाय था life में उस टाइम ही लंच टाइम हो गया था तो मैंने सच माल लिया इस बात को कि यह लंच टाइम तो भया फिक्स ही है सिर्फ मैंने करवाने करे लिए कि मिन बात यहां पर यह है कि करेंट अकाउंट तो जीरो सिकते लिमिट वाला भी घुल सकते तो आपको नीड के सबसे कुंसुंस जहाँ पर बेनिफित हो हो अकर आपको 10 जार क्रेंट stories 10 जाथ imagining तो यह तो अगर मैं आप मतलब एक लाश्ट पूछू ओवरॉल आपने इतना सारा घ्यान दे दिया ओवरॉल अगर इस वीडियो को रैप अप करना चाहिए क्रेंट अकाउंट में तो आप क्या कहना चाहोगे बिजनस के लिए आपको लॉन मिल सकता है ठीक है और दूसरा कि आपको एक तरह यह लगता है कि सेविंग्स अकाउंट में तो अगर मेरे थोड़ा फालतु पैसा हुआ तो मैंने फडी बना ली ठीक है तो यह फैसिलिटी करन्ट अकाउंट में भी आपको मिल जाती है लेकिन बैंक वले बताते नहीं है ठीक है वहां पर ओटो स्वेप करके एक फैसिलिटी होती है वह आपको एफडी की वह मिल जाती है लेकिन आपको अपने कोई चेक लगाया तो वह एफडी में से डेबिट हो जाएगा ठीक है तो मतला बेसिक बात यह है कि एफडी आपको यह रहत है आपको पैसा थोड़ा सा सेव भी करना आपको इंटरस्ट भी चाहिए तो अगर आपका एक्स्ट्रा पैसा है करन्ट अकाउंट में तो आप बैंक वले कभी नहीं बताएंगे मैं समझी आपकी बात ठीक है क्योंकि एफडी उनको नहीं चाहिए उनको बालेंस चाहिए मै है मेरा करोड रुपया भी पड़ा है तो मेरे को ऐसे ही रखना पड़ेगा लेकिन एफडी हो जाती है आपको बैंक को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा कि मुझे ओटो स्विप एफडी की फैसिलिटी चाहिए तो बेसिकली यही है कि आप करन्ट अका चूज करो अपना बैंक अपनी सर्विसिस के एक्सपीरियंस के हिसाब से चूज करो अगर आपको सेविंग्स अकाउंट में भी किसी बैंक में अच्छे एक्सपीरियंस फील हुआ है तो सर्विसिस के मामले में अपनी सर्विसिस के एक्सपीरियंस के हिसाब से ही आप अप पर अपना कॉम्पेटेशन बहुत है आज कल हर बैंक अच्छी सर्विसेज देने के लिए ही बहुत कॉम्पेटेशन है मार्केट में तो बेसिकली आप अपना कॉरेंट अकॉंट खुल वाला चाहिए जीरो वाला खुल वह आप अपनी नीड के हिसाफ से देख लेना तो जरूरी होता है ऐसे ही आपको GST के लिए भी अप्लाई करना जरूरी होता है तो इस सारी चीजे में मतलब अपना ध्यान बना के रखा करो तो बाकि नैसी जी बहुत बहुत थैंक यू बाकि आको फिर भी कुछ डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोच सकते हो हम रि